इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं कि फाइनेंशियल ईयर 23 और 24 या फिर असेसमेंट ईयर 24 और 25 के लिए आपके लिए कौन सी Tax Regime ज़्यादा बेनिफिशियल है। जी हाँ, क्या Old Tax Regime के साथ में जाना चाहिए या फिर New Tax Regime के साथ में। मैं आपको एक कमाल का यहाँ पे जो है कैलकुलेटर बेसिकली डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर बेसिकली प्रोवाइड करने वाला हूँ और आपको यहाँ पे प्रैक्टिकली बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप अपनी टैक्स जो है प्लानिंग वगैरह कर सकते हैं, आपको कैसे डिसाइड करना है कि मेरे लिए Old Tax Regime ज़्यादा बेनिफिशियल है या फिर न्यू, कौन सी डिडक्शंस अवेलेबल हो सकती है, कौन सी नहीं हो सकती है। तो गाइस ये सारी जानकारी मिलने वाली है आपको इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। सबसे पहले गाइस अगर मैं सिंपली यहाँ पे टैक्स स्लैब्स की यहाँ पे सिंपली तरीके से बात करूं तो देखिए आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, पहले ये ओल्ड टैक्स जो है स्लैब यहाँ पे चला करती थी और स्टिल यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर 23 और 24 के लिए ये रिलेवेंट है। तो अगर मैं 2.5 लाख तक की इनकम की बात करूँ तो निल की रिटर्न फाइल होती है, उसके ऊपर कोई भी टैक्स वगैरह नहीं लगता है। 2.5 से अगर मैं 5 लाख रुपए तक की इनकम की बात करूं तो स्टिल उसके ऊपर भी कोई भी टैक्स नहीं लगता है, मतलब अल्टीमेटली टैक्स तो लगता है बट 87A के अंदर आपको 12,500 रुपए तक का टैक्स का रिबेट यहाँ पे मिल जाता है। तो अगर इंडिया में किसी की भी इनकम 5 लाख के नीचे होती है, फिर चाहे वो Old Tax Regime के साथ में जाए या New Tax Regime के साथ में जाए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि आपके ऊपर अल्टीमेटली टैक्स लगने ही नहीं वाला। इसके अलावा गाइस अगर मैं बात करूं, लेट सपोज अगर आपकी income more than 5 lakh rupees होती है तो अगर यहाँ पे मैं Old Tax Regime की बात करूं तो वहां पे आपका टैक्स लगना शुरू हो जाता है। और उसके ऊपर टैक्स कैसे लगेगा, गवर्नमेंट ये बोलती है 2.5 से 5 पे हम लोग 5% लेंगे, 5 से 10 की इनकम पे हम लोग 20% लेंगे और बियॉन्ड the 10 lakh rupees हम लोग 30% यहाँ पे टैक्स लगाने वाले हैं। अब गाइस बजट 2023 के अंदर यहाँ पे गवर्नमेंट जो है न्यू टैक्स स्लैब को यहाँ पे लेकर के आई है। यहाँ पे टैक्स रेट को कम किया गया है, लेकिन साथ में कुछ कंडीशंस भी यहाँ पे लगाई गई है। अब देखिए गाइस यहाँ पे बजट के अंदर जो न्यू टैक्स स्लैब यहाँ पे जो इंट्रोड्यूस की गई है, जो कि फाइनेंशियल ईयर 23 और 24 के लिए जो एप्लीकेबल होगी, उसके अंदर ये कहा गया है कि 7 लाख रुपए तक की इनकम के ऊपर आपका कोई भी टैक्स यहाँ पे नहीं लगने वाला। तो पहले हम लोगों ने देखा जैसे 2.5 लाख तक निल की रिटर्न थी, अब गाइस 0 से 3 के ऊपर भी आपके निल की रिटर्न रहेगी। फिर गाइस 3 से जो 6 की इनकम है वो भी आपका 0% रहेगा अगर आप New Tax Regime के साथ में जाते हो, क्योंकि यहाँ पे पहले जो गवर्नमेंट 87A के अंदर 12,500 रुपए की टैक्स की रिबेट दिया करती थी, वही रिबेट अब इन्होंने बढ़ा करके 25,000 रुपए की कर दी है। तो अगर मैं आपको एक समराइज करना चाहूँ, 7 लाख तक की इनकम के ऊपर अल्टीमेटली गवर्नमेंट का जो है 25,000 रुपए का टैक्स बनता है, गवर्नमेंट ने वो सिंपली तरीके से माफ कर दिया। तो गाइस गवर्नमेंट ये कहती है अगर आपकी 7 लाख तक की इनकम है तो हम लोग न्यू टैक्स स्लैब के अंदर आपसे कोई भी टैक्स चार्ज नहीं करेंगे, आपका 0% रहेगा। लेकिन लेट सपोज अगर आपका 7 लाख के बियॉन्ड यहाँ पे इनकम जाता है तो उस केस में हम लोग 3 से 6 लाख पे 5% चार्ज करेंगे, 6 से 9 पे हम लोग 10% चार्ज करेंगे, 9 से 12 पे हम लोग 15 परसेंट चार्ज करेंगे और 12 से 15 पे हम लोग 20 परसेंट चार्ज करेंगे और बियॉन्ड the 15 lakh जो होगा उसके ऊपर हम लोग 30 परसेंट चार्ज करेंगे। अब गाइस कई लोग इन चीजों से यहाँ पे कंफ्यूज होंगे होंगे। चलिए मैं आपको ना केस स्टडी वाइज ले चलता हूं और एक एक यहाँ पे इनकम को हम लोग डिस्कस करेंगे और हम लोग पता लगाने की कोशिश करेंगे कि आपके लिए यहाँ पे कौन सा बेस्ट रिजीम है। तो देखिए गाइस इस कैलकुलेटर की लिंक मैंने सिंपली आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, ऊपर सिंपली अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ वगैरह, अपनी एज वगैरह यहाँ पे डाल दीजिए। उसके बाद में गाइस ये आपको ऑटोमेटिकली बता देगा कि आपके लिए कौन सी टैक्स रिजीम ज्यादा बेटर है। तो गाइस यहाँ पे आपको क्या करना है, हम लोग केस नंबर वन ले लेते हैं। मान लीजिए आपकी जो इनकम है अंडर the five lakh rupees है, तो एग्जाम्पल के लिए अगर मैं अपनी सैलरी को जो है पांच लाख रुपए यहाँ पे डालता हूँ तो स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं इसने मेरे को ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो है बता दिया कि आपकी नेट इनकम जो है साढ़े चार लाख रुपए की है। और चाहे आप ओल्ड के साथ में चले जाओ या फिर न्यू के साथ में चले जाओ, आपका कोई भी यहाँ पे टैक्स नहीं लगने वाला है। और इसके अंदर मैं कोई भी डिडक्शन भी यहाँ पे अभी कंसिडर नहीं कर रहा, जैसे कि एच आर ए हो गया, ए टी सी वगैरह हो गया, इनको मैं अभी नहीं डाल रहा। मैं सिर्फ इतना देखना चाहता हूँ कि कितनी इनकम तक मुझे यही डिसाइड नहीं करना, मतलब ओल्ड के साथ जाना है, न्यू के साथ में जाना है, मतलब किसी के साथ में भी आप जा सकते हैं। तो इवन गाइस अगर मैं साढ़े पांच लाख रुपए की भी इनकम डालता हूं तब भी मेरा नेट इनकम जो है Old Tax Regime के अंदर पांच लाख रुपए बनता है after the standard deduction, new के अंदर भी पांच लाख रुपए बनता है, तो यहां पे भी मेरा कोई टैक्स नहीं लगने वाला। लेकिन गाइस जैसे यहाँ पे मैं सिंपली छह लाख रुपए डालूंगा अपनी सैलरी की इनकम, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरे को ऑटोमेटिकली बता देगा Old Tax Regime के अंदर आपका टैक्स लग जाएगा और न्यू के अंदर ये चीज आपका नहीं लगने वाला है। तो गाइस अगर किसी की इनकम छह लाख रुपए और वो कोई भी डिडक्शंस वगैरह अवेल नहीं करना चाहता तो बिना कोई दिमाग लगाए उसको सिंपली हमेशा New Tax Regime यहाँ पे अडॉप्ट करनी चाहिए। सिंपली इसको अगर मैं एक लाख रुपए और बढ़ाना चाहूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पे सात लाख रुपए अपनी सैलरी की इनकम डाल दी, तब भी मेरा New Tax Regime के अंदर कोई भी टैक्स नहीं लगने वाला है, लेकिन ओल्ड के अंदर लगेगा। तो यहाँ पे भी मैं सिंपली एकदम क्लियर हूँ कि मेरे को New Tax Regime यहाँ पे अडॉप्ट करनी है। लेकिन गाइस जैसे मैं अपनी इनकम आठ लाख रुपए डालता हूं तो स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि New Tax Regime के अंदर अब मेरा टैक्स लगना स्टार्ट हो चुका है, क्योंकि मेरी जो नेट इनकम है वो सात लाख को यहाँ पे क्रॉस कर चुकी है। अब आपको ये लगेगा कि मेरा New Tax Regime के अंदर डेफिनेटली कम टैक्स बन रहा है तो मैं उसको चूज आउट कर लूं, लेकिन आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अब गाइस जिसकी भी इनकम सात लाख के बियॉन्ड है उसको सिंपली क्या करना है, अपने पिछले साल का फॉर्म सिक्सटीन उठा लीजिए। तो यहाँ पे उसी के अकॉर्डिंग आपको फिगर्स वगैरह डालने हैं ताकि आप डिडक्शंस अवेल करने के बाद में पता लगा पाए कि आपके लिए कौन सी टैक्स रिजीम यहाँ पे ज्यादा बेटर है। तो गाइस यहाँ पे आपको क्या करना है, एग्जाम्पल के लिए आप अपना फॉर्म सिक्सटीन उठाएंगे तो सबसे पहले आपको अपना सैलरी का अमाउंट वगैरह मिल जाएगा, तो आप अपना सैलरी का अमाउंट डाल दीजिए। उसके बाद में गाइस मोस्टली जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती है वो आपको एचआरए वगैरह प्रोवाइड करती है, तो आपके फॉर्म सिक्सटीन में भी एचआरए वगैरह मेंशन होगा। और ध्यान रखिएगा हम लोग ये पास डेटा के ऊपर कैलकुलेशन कर रहे हैं, मतलब ऑलमोस्ट अगर आपकी सैलरी के अंदर कुछ इंक्रीमेंट होने वाला है इस साल तो डेफिनेटली आप इस अमाउंट को यहाँ पे इंक्रीज वगैरह कर सकते हो। तो गाइस अगर आपका एचआरए आपको पता है आपके फॉर्म सिक्सटीन से निकल रहा है, या फिर सिंपली यहाँ पे आप अपनी बेसिक सैलरी डाल सकते हैं, रेंट पेड डाल सकते हैं और जितना एचआरए आपको रिसीव हुआ है वो आप अमाउंट डाल सकते हैं। तो ये ऑटोमेटिकली आपका कैलकुलेट करके दे देगा कि कितना आपका एचआरए बन रहा है।
जिन लोगों को एचआरए नहीं मिलता है, सिंपल सा काम कीजिएगा, आपको थोड़ा सा नीचे जाना है, यहाँ पे आपको एटी डबल जी का सेक्शन मिल जाता है। तो स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं एटी डबल जी का आपको सेक्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैक्सिमम साठ हजार रुपए तक की डिडक्शन अलाउ है। ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जो एचआरए को क्लेम नहीं करते हैं, तो वो सिंपली आपको यहाँ पे इंसर्ट करना है। उसके बाद में गाइस आपको अपना फॉर्म 16 चेक करना है। अगर किसी भी टाइप का आपको सेक्शन 10 का अलाउंस मिलता है, जैसे एलटीए वगैरह हो गया, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेस वगैरह हो गया, ये चीजें आपको मिलती है तो आपको इंसर्ट करनी है, या और भी कोई अलाउंसेस मिलता है तो अदर्स कॉलम के अंदर आप इंसर्ट कर सकते हैं। उसके बाद में गाइस सिंपली आपको यहाँ पे नीचे आना है। यहाँ पे गाइस आपको कॉलम मिलेगा प्रोफेशनल टैक्स का। तो प्रोफेशनल टैक्स कुछ स्टेट्स के अंदर एप्लीकेबल है जो 1200 से 2400 रुपए के समथिंग होता है। अगर आपके फॉर्म 16 में ये पिछले साल अमाउंट था तो इस साल भी कटने वाला है डेफिनेटली, तो उस अमाउंट को आप यहाँ पे कंसिडर कर सकते हो। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आपको पूछेगा income from the other sources, जिसके अंदर आपका बैंक का एफडी का इंटरेस्ट हो गया, आपका सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट हो गया, आपका डिविडेंड इनकम हो गया, ये सारी चीजें यहाँ पे आ जाती है। तो गाइस यहाँ पे आपको उसके अकॉर्डिंग अमाउंट डालना है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए अगर आपका दस हजार रुपए का बैंक का इंटरेस्ट है सेविंग अकाउंट का, तो वो आपको इंसर्ट करना है। ये आप एक एस्टिमेट फिगर लेके सिंपली तरीके से चल रहे हैं। इसी तरह से एफडी का भी एक एस्टिमेट फिगर आपको यहाँ पे चाहिए होगा कि इस साल मेरा एफडी के ऊपर कितना इंटरेस्ट बनेगा। एग्जाम्पल के लिए जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे पच्चीस हजार रुपए ले लिया। उसके बाद में गाइस थोड़ा सा अगर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको हाउस प्रॉपर्टी का कॉलम मिल जाने वाला है। तो अगर आपने होम लोन ले रखा है तो ये सेक्शन आप लोगों के लिए यहाँ पे रिलेवेंट हो जाता है। तो यहाँ पे अगर आपका इंटरेस्ट का जो है दो लाख रुपए तक का डिडक्शन आप अवेल वगैरह कर सकते हैं। तो अगर आपका खुद का घर है उसके ऊपर होम लोन वगैरह आपका चल रहा है, ईएमआई वगैरह जा रहा है, तो दो लाख का इंटरेस्ट का डिडक्शन आप इस कॉलम के अंदर अवेल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी प्रॉपर्टी let out है, अगर आपने किराए पे दे रखी है उसके ऊपर भी होम लोन चल रहा है, तो उसका भी इंटरेस्ट का आप यहाँ पे डिडक्शन वगैरह अवेल कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस अगर आपने म्यूचुअल फंड को सेल आउट किया है, आपने इक्विटी शेयर को सेल आउट किया है, आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन बन सकता है इस साल या फिर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन बन सकता है, तो उसके कॉलम भी यहाँ पे आप लोगों को सिंपली तरीके से दे रखे। तो आपको सेक्शन 111 ए के अंदर और सेक्शन 112 ए जो कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का होता है, तो आपको एक एस्टिमेट अमाउंट यहाँ पे सिंपली तरीके से इंसर्ट करना है। उसके बाद में गाइस अगर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको एटीसी का कॉलम मिल जाएगा। तो अगर आपने कुछ इन्वेस्टमेंट कर रखी है, जैसे अगर आपने पीपीएफ के अंदर कॉन्ट्रीब्यूशन कर रखा है या आपका एम्प्लॉयर ऑलरेडी ईपीएफ या जीपीएफ में आपका कॉन्ट्रीब्यूट वगैरह करता है, आपने एनएससी वगैरह ले रखे है या आपने ईएलएस म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रखा है, आपने एलआईसी जाती है आपकी, उस आपके बच्चों की फीस वगैरह जाती है, तो ऐसी कई सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाने वाली है जिसका मैक्सिमम जो डिडक्शन होता है वो डेढ़ लाख रुपए तक अलाउ होता है। अगर ऐसा आपके पास में कोई डिडक्शन है जो कि 90% केस के अंदर होगा ही होगा, आपका कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट या फिर इंश्योरेंस वगैरह जा ही रहा होगा, तो उसका सिंपली तरीके से यहाँ पे आपको अमाउंट डालना है। फिर गाइस थोड़ा सा अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको एनपीएस का कॉलम वगैरह मिल जाएगा। तो अगर आप एनपीएस के अंदर कंट्रीब्यूट करते हैं बेसिकली खुद से पचास हजार रुपए, तो उसका एडिशनल डिडक्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे वो सिंपली आप अमाउंट वगैरह ले सकते हैं।
इसके अलावा इस नीचे आपको 80D मिल जाएगा, जहां पे अगर आपका हेल्थ इंश्योरेंस का प्रीमियम जाता है तो वो आप ले सकते हैं, कोई मेडिकल का खर्चा है तो वो आप ले सकते हैं। तो गाइस इस तरह से आपको ये सारी चीजें जो है, जो भी आपके ऊपर एप्लीकेबल होता है वो आपको फिलअप करना है। तो देखिए अब अगर आप ऊपर देखेंगे तो स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं 8 लाख रुपए के ऊपर थोड़ी देर पहले हम लोग जहां पे सोच रहे थे कि मेरे लिए new tax regime ज्यादा बेनिफिशियल है, अब आप देख सकते हैं आपके लिए Old Tax Regime ज्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे अच्छी खासी डिडक्शन यहाँ पे क्लेम कर ली है। तो गाइस इसका सिंपल सा मतलब ये है कि जो new tax regime है उसके अंदर आपको ये जो डिडक्शन हम लोग लेते हैं वो अलाउ नहीं होती है। अब आप लोग पूछेंगे कि यार कौन कौन सी डिडक्शन हमें अलाउ नहीं होती है इसके अंदर। तो देखिए इसके अंदर आपका एचआरए वगैरह हो गया, ये चीजें आपको अलाउ नहीं रहती है। स्टैंडर्ड डिडक्शन की बात करो तो पचास हजार रुपए डेफिनेटली new tax regime के अंदर भी आपको मिलेगा। प्रोफेशनल जो टैक्स है वो new tax regime के अंदर आपको अलाउ नहीं रहेगा। इसके अलावा गाइस अगर आपका बैंकिंग के ऊपर आपका इंटरेस्ट का जो बनता है, सेविंग अकाउंट के ऊपर जो दस हजार रुपए की डिडक्शन मिलती है, आप देख सकते हैं नीचे हम लोगों ने दस हजार रुपए यहाँ पे माइनस किए हुए थे, तो ये चीज भी आपको यहाँ पे new tax regime के अंदर नहीं दिखाई देती। तो गाइस अगर आप लोगों के पास में डिडक्शंस अवेलेबल है तो इस तरह से आप अपनी टैक्स प्लानिंग वगैरह कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको एक समराइज कर देता हूं कि new tax regime के अंदर हमें यह पता लग गया कि कौन सी डिडक्शंस अलाउ नहीं होती है, बस ये बता दो कि कौन सी डिडक्शंस अलाउ होती है। तो पहली चीज ये, अगर आपका एम्प्लॉयर यहाँ पे एनपीएस अकाउंट के अंदर कंट्रीब्यूट करता है तो 80CC D subsection 2 करके सेक्शन होगा, उसके अंदर आप अमाउंट डाल दीजिएगा, वो आपको Old Tax Regime के अंदर भी अलाउ है और new tax regime के अंदर भी अलाउ है। इसके अलावा आपका जो होम लोन होगा उसका जो इंटरेस्ट होगा वो भी यहाँ पे जो है new tax regime के अंदर अलाउ नहीं होगा। लेकिन अगर आपका let out property है, यानी खुद की प्रॉपर्टी नहीं है, किराया पे आपने दे रखी है, उसके ऊपर आपका होम लोन चल रहा है, तो वो new tax regime के अंदर अलाउ रहेगा। इसके अलावा गाइस स्टैंडर्ड डिडक्शन होती है पचास हजार रुपए की हर सैलरी एम्प्लॉइज को मिलती है, तो वो चाहे Old Tax Regime है चाहे फिर new tax regime है, दोनों के अंदर अलाउ होता है। New tax regime के अंदर ट्रांसपोर्ट अलाउंस अलाउ होते हैं या फिर आपको जो कन्वेंस अलाउंस मिलते हैं, तो अगर आपके फॉर्म 16 में मेंशन है तो उसको आप कंसीडर कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस जो भी आपको परक्यूसिट मिलते हैं अपने ऑफिस से ऑफिशियल पर्पस के लिए, उसका भी डिडक्शन जो है new tax regime के अंदर सेक्शन 10 के अंदर अलाउ है, लेकिन वो आपको वेरीफाई करना पड़ेगा अपने फॉर्म 16 के थ्रू। इसके अलावा अगर आपको कोई गिफ्ट्स मिले up to the fifty thousand rupees, वो भी आपके यहाँ पे एग्जेम्प्ट रहेंगे। साथ में अगर आप यहाँ पे रिटायर्ड होते हो, आप वॉलंटियर रिटायरमेंट है, आपको ग्रेच्युटी मिलती है, आपको लीव एनकैशमेंट मिलता है, तो वो चीजें भी यहाँ पे new tax regime के अंदर बेसिकली एग्जेम्प्ट होती है। इसके अलावा गाइस आप लोगों के यहाँ पे दो डाउट्स आ रहे होंगे, क्या मैं यहाँ पे न्यू से ओल्ड के अंदर या फिर ओल्ड से न्यू के अंदर कभी भी जा सकता हूँ? तो जी हाँ, बिल्कुल आपके पास में सिंपली दो तरीके के ऑप्शन है। पहली चीज ये है कि जब आपका एम्प्लॉयर आपका टीडीएस काट रहा हो या आपसे पूछने वाला हो कि आप कौन सी Tax Regime के अंदर अडॉप्शन चाहते हैं, तो आपको सिंपली मैंने जो आपको कैलकुलेटर बताया उसे आप कैलकुलेट करके एक यहाँ पे आइडिया दे सकते हैं अपने एम्प्लॉयर को कि मैं इस साल जो है Old Tax Regime के साथ में जाना चाहता हूँ या फिर new tax regime के साथ में जाना चाहता हूँ।
फिर जब आप अपनी आईटीआर फाइल करते हैं, लेट सपोज अगर आपके पास में अच्छी खासी डिडक्शन से आप अपना टैक्स वगैरह बचा सकते हैं, या आप मान लीजिए आपने न्यू चूज किया था लेकिन आप ओल्ड के अंदर जाना चाहते हैं, या फिर आपने ओल्ड चूज किया था आप न्यू के अंदर जाना चाहते हैं, तो डेफिनेटली आप आईटीआर फाइलिंग के टाइम पे जो है स्विच कर सकते हैं। वहां पे कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। आपका एक्सेस के अंदर जो भी टीडीएस कटा होगा उसके ऊपर सिंपली तरीके से आपको रिफंड मिल जाएगा। इसके अलावा गाइस क्या कोई एडिशनल रिक्वायरमेंट होती है अगर हमें new tax regime अडॉप्ट करनी है, उसके अंदर आईटीआर फाइलिंग करनी है, तो अगर आप एक आईटीआर वन या फिर आईटीआर टू फॉर्म को फाइल करते हैं तो भाई कोई भी एडिशनल रिक्वायरमेंट नहीं होती है। लेकिन आईटीआर थ्री या फिर आईटीआर फोर फॉर्म फाइल करेंगे तो उसमें आपको एक सेपरेट टेन आई करके फॉर्म होता है, वो बेसिकली आपको फाइल करना पड़ेगा। इसके अलावा कोई भी एडिशनल रिक्वायरमेंट नहीं होती है। देखिए गाइस, अगर मैं सिंपली तरीके से इसको समराइज करना चाहूं इस वीडियो को, तो अगर आपकी पांच लाख तक इनकम है तो, तो भाई बिल्कुल भी सोचने की जरूरत ही नहीं है। आप चाहे ओल्ड के साथ में जाओ चाहे न्यू के साथ में जाओ, कोई भी टैक्स वगैरह नहीं लगने वाला है। लेकिन जैसे पांच के बियॉन्ड चल जाती है तो आपको हमेशा ये देखना है, अगर मेरे पास में डिडक्शंस है तो आप ओल्ड के साथ में जा सकते हो, डिडक्शंस वगैरह नहीं है तो सात तक आपका new tax regime के अंदर कोई भी यहाँ पे टैक्स वगैरह नहीं लगने वाला है। तो सात लाख रुपए तक आपको हमेशा new tax regime यहाँ पे अडॉप्ट करनी है। लेकिन सात के जैसे ही बियॉन्ड जाता है आपको अपना दिमाग चलाना पड़ेगा, टैक्स प्लानिंग करनी पड़ेगी, क्या मेरे पास में डिडक्शंस वगैरह अवेलेबल है, अगर है तो आप उसके थ्रू देखिए कि आपका कितना टैक्स बन रहा है ओल्ड के अंदर और कितना टैक्स बन रहा है न्यू के अंदर। उसके अकॉर्डिंग आप अपना यहाँ पे जो है, चाहे मेरे लिए ओल्ड बेटर है या फिर न्यू बेटर है, वो इजीली आप यहाँ पे डिसाइड वगैरह कर सकते हैं। Guys, hope you like this video, please subscribe channel. बाकी अगर आप लोग हमसे कंसल्टेंसी वगैरह लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक भी मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। अगर आप लोगों के कोई भी सवाल जवाब है तो कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। Thank you guys, thank you very much.